हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनिया SoniyaKiRasoi में आप सबका स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियोस, मेरी मेहनत पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें और मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहुँच पहले पहुँच सके उसके लिए बेल आइकन प्रेस तो ज़रूर करें। आज की वीडियो के लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में यहाँ मैंने हाफ कप देसी घी लिया है। आप देसी घी की जगह बटर भी ले सकते हैं। बटर या घी जो भी आप यूज़ करें, हल्का और जमा हुआ ही रहना चाहिए। इस रेसिपी को बनाने से पहले मैंने घी को 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था। अब इसमें दो चम्मच के करीब पीसी हुई शक्कर लेंगे। अब दोनों चीज़ों को अच्छे से हमें बीट करना है। मेरे पास हैंड मिक्सर और इलेक्ट्रॉनिक बीटर दोनों चीज़ है, तो मैं आपको दोनों चीज़ यूज़ करके बताती हूँ। जो आपके पास हो या जो आपको सही लगे आप वो यूज़ कर सकते हैं। बस इसमें टाइम का फ़र्क रहेगा। हैंड बीटर से हमें दस मिनट लगेंगे और इलेक्ट्रॉनिक बीटर से पाँच मिनट में ही अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। अब अच्छे से इस तरह से मिक्स हो जाए, जब तक क्रीमी टेक्सचर के ना हो तब तक हमें मिक्स करते रहना है। उसके बाद इसमें हाफ टी स्पून वेनिला एसेंस डालना है। चाहे तो आप वेनिला एसेंस स्किप कर सकते हैं, पर मैं सलाह दूंगी कि वेनिला एसेंस ज़रूर डालें, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद और जब बेक होंगी हमारी biscuit तो बहुत ही अच्छी खुशबू भी आएगी। अब अच्छे से बीट हो चुके हैं। अब इसमें एक छन्नी ले लें, उसमें एक कप मैदा, साथ ही एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है। कॉर्नफ्लोर के जगह आप चावल का आटा भी ले सकते हैं। एक से दो पिंच खाने का सोडा और आधी चम्मच बेकिंग पाउडर डालना है और साथ ही इसमें स्वाद अनुसार नमक। आज की कुकीज़ हमारी सॉल्टी होने वाली है, इसलिए मैंने यहाँ नमक थोड़ा ज़्यादा ही लिया है। अब अच्छे से सभी चीज़ को मिक्स करें और इस तरह से छन्नी से छान लें। अब हमें एक स्पैचुला ले लेना है और इस तरह से हमें इन्हें फोल्ड करते हुए मिक्स करना है। याद रहे हमें इन्हें हल्के हाथों से ही करना है, हमें एकदम इन्हें मिलाना नहीं है, बस हल्के से एक साल हो जाए उस तरह से हमें इन्हें मिक्स करते रहना है। अब यहाँ पे मैंने हा वन फोर्थ कप दूध लिया है। दूध को भी मैंने ठंडा करने के लिए फ्रिज में रख दिया था। दूध भी हमें ठंडा ही लेना है। अब दूध को एक साथ ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके ही हमें इस तरह से इसमें डालते जाना है और हल्के हाथों से मिक्स करते ही जाना है। इसी तरह करते हुए यहाँ मैं मेरे को पूरा वन फोर्थ कप दूध लग गया है। इस रेसिपी को मैंने घी से बनाया है। अगर आप बटर से बनाएंगे तो दूध आपको वन फोर्थ कप से दो या तीन चम्मच और एक्स्ट्रा दूध लगेंगे।
अब यहाँ इन्हें अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब साथ ही इसमें मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून अजवाइन डाला है। अजवाइन को भी अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। आज की कुकीज़ हमारी एकदम बेकरी स्टाइल बनके तैयार होंगी। आज की कुकीज़ हमारी सॉल्टी अजवाइन कुकीज़ है। देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब मिक्सचर रेडी है। अब एक ग्लास ले लीजिए। अब ग्लास में इस तरह से एक आइसिंग बैग डालें। आइसिंग थैली आपके पास ना हो तो आप नॉर्मल नमक की थैली से भी इन्हें बना सकते हैं। और इसमें मैंने स्टार नोज़ल लिया है। अब सभी मिश्रण को इसमें अच्छे से भर लीजिए। अच्छे से दबा दबा के सभी मिश्रण को एक साथ ही हमें भर लेना है। अब इस तरह से ऊपर से हमें राउंड करते हुए इन्हें अच्छे से पैक कर लेना है कि हम जब कुकीज़ बनाएं तो ऊपर से यह खुले ना। अब एक बेकिंग ट्रे ले लेंगे इस तरह का। इसमें घी या तेल अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। आप इस तरह का बेकिंग ट्रे आपके पास ना हो तो आप नॉर्मल स्टील की प्लेट में भी इन्हें बेक कर सकते हैं। अब इस तरह से आइए सभी कुकीज़ को बना लेते हैं। देखिए बहुत ही आसानी से और बहुत ही सुंदर सुंदर से कुकीज़ बनने के तैयार होंगे। याद रहे जब आप कुकीज़ बनाएं तो इनको थोड़े दूर दूर में ही हमें बनाना है, क्योंकि हम अभी इन्हें बेक करेंगे तो यह आपस में चिपके ना और साइज़ में थोड़ी बड़ी हो जाएंगी। अब इसी तरह से मैंने सभी कुकीज़ बना लिया है। अब ऊपर से इसमें थोड़ी थोड़ी सी अजवाइन और डालेंगे। जब हमारी cookies bake होंगी तो बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी और साथ ही अजवाइन भी रोस्ट हो जाएंगे और दिखने में और खाने में भी बहुत ही अच्छे लगेंगे। अब यहाँ मैंने एक कढ़ाई को फ्री हीट करने रख दिया था दस मिनट के लिए। गैस का फ्लेम स्लो ही रखें। अब एक स्टैंड डाल के इस तरह से कुकीज़ वाला ट्रे रख दें। अब इन्हें अट्ठारह मिनट के लिए हमें बेक कर लेना है। टाइम एक दो मिनट ऊपर नीचे हो सकता है। देखिए अट्ठारह मिनट में तो मेरी कुकीज़ अच्छे से बेक हो चुकी है। ऊपर से भी यह बहुत अच्छा कलर आया है, पर इसे अभी हमें छूना नहीं है, बहुत ही गर्म है और साथ ही साथ नरम है। जब यह ठंडी हो जाएंगी तभी वह कुरकुरे क्रिस्पी होकर तैयार होंगी। यहाँ मैंने दो बैच तैयार कर लिए है। देखिए सभी कुकीज़ ठंडे हो चुके हैं। देखिए मैंने इसे दोनों साइड से आपको दिखाया है, ये बहुत ही अच्छे से बेक हो चुकी हैं और बहुत ही क्रिस्पी। अगर आप इस रेसिपी को मेरी तरीके से बनाएंगे तो आप कुकीज़ से बहुत ही टेस्टी बनेंगे और मार्केट से कुकीज़ लाना तो ही भूल जाएंगे। आप इस रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से बनाकर ट्राई ज़रूर करें। Bye bye friends.